कभी बिलसड़ में भारतीय पुरातत्व विभाग द्वारा यहाँ एक स्थल को धरोहर घोषित किया गया था। इसकी अवहेलना व अनदेखी की वजह से इसे कूड़ा स्थल बना दिया गया। लोगों ने इस कूड़ेदान में धंसी मूर्तियों को नोटिस किया। asi ने इन मूर्तियों को अपने कब्जे में लिया। इन्हें गुप्तकालीन शान शौकत डॉट कला संस्कृति व सभ्यता का उच्चतम नमूना बताया था। हिस्ट्री ऑफ फर्रुखाबाद ने 18 अक्टूबर 20 को एक पोस्ट द्वारा मांग की थी कि इस क्षेत्र में खुदाई कराई जाए तो अनेकों नई नई महत्वपूर्ण सूचनाएं एकत्रित की जा सकती है। अभी कुछ माह पहले पुनः खुदाई कराई गई। इसमें प्राचीन काल के कुछ अवशेष प्राप्त हुए हैं। प्राप्त अवशेषों को देखने से ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये अवशेष गुप्तकालीन या कुषाणकालीन सभ्यता को दर्शाते हैं। खुदाई के दौरान एक प्राचीन काल का स्तंभ नुमा आकृति दिखा। इसके अगल बगल की जमीन की खुदाई कराई गई। पाँच दिन तक खुदाई कार्य चलता रहा। जमीन से लगभग 10 से 12 फीट मिट्टी निकाल दी गई, लेकिन उस खंभे का अंत नहीं मिला। लेकिन खुदाई के समय खंभे के आसपास पांचवीं शताब्दी के मंदिर की सीढ़ियां, चबूतरा और शंखलिपि में शिलालेख और कुछ प्राचीन वस्तुएं मिली। वर्गाकार आकृति के उक्त खंभे की जुड़ाई पत्थर से की गई है। वर्षा मिट्टी में दबे रहने के बावजूद खंभे की चुनाई इतने मजबूत मसाले से की गई है कि ईंट को स्तंभ से आसानी से नहीं निकाला जा सकता है। इतिहास के जानकारों का कहना है कि ईंट व स्तंभ को देखने से ऐसा लगता है कि ये गुप्तकालीन या कुषाणकालीन बौद्ध विहार या राजमहल का प्रवेश द्वार पर बना स्तंभ है। अवशेषों को पांचवीं शताब्दी का बताया गया है। ज्ञात हो कि चीनी यात्री युवानचवांग ने इस स्थान का पिलोशना या विलासना नाम से उल्लेख किया है। युवानचवांग इस स्थान पर 642 से 643 एडी में आया था। खुदाई में निकले अवशेषों का परीक्षण कर बिलसड़ में एक स्मारक बनाने की बात कही गई है। इससे पर्यटन और रोजगार के नए अवसर पैदा होंगे, साथ ही बिलसड़ भारतीय पर्यटन के फलक पर जाना जाएगा। अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करना न भूलें, सब्सक्राइब कर दें व साथ में लगी घंटी अवश्य दबाएं। उद्धरण चिन्ह।